The accounting class की और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए।
पार्टनरशिप में एडमिशन और Retirement के वक्त Sacrificing Ratio और Gaining Ratio को कैलकुलेट करने की ज़रूरत पड़ती है। ये Sacrificing Ratio और Gaining Ratio क्या होता है और इसके बीच में क्या डिफरेंस है? Sacrificing ratio is calculated at the time of admission of a partner and changes in the profit sharing ratio of the existing partners. आमतौर से जब किसी पार्टनर का एडमिशन होता है तो उस वक्त Sacrificing Ratio कैलकुलेट किया जाता है, या अगर एडमिशन नहीं भी हो रहा है तो पार्टनर्स, पार्टनरशिप में एग्जिस्टिंग पार्टनर्स के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अगर कोई चेंजेस किया जा रहा होता है तब Sacrificing Ratio कैलकुलेट किया जाता है। Gaining Ratio किसी पार्टनर की Retirement या किसी पार्टनर के डेथ के वक्त कैलकुलेट किया जाता है, या अगर से डेथ या Retirement नहीं हो रही है और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में चेंजेस किया जा रहा है तो उस वक्त भी Gaining Ratio निकाला जाता है। तो यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अगर चेंजेस होते हैं तो उस केस में Sacrificing Ratio भी निकल सकता है और गेनिंग भी रेशियो निकल सकता है। ऐसा होता है कि जब एग्जिस्टिंग पार्टनर्स के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को बदला जाता है तो उसमें कुछ पार्टनर के रेशियो में कमी हो जाती है, यानी कुछ पार्टनर को सेक्रीफाइस करना पड़ जाता है और कुछ पार्टनर को गेन हो जाता है। क्योंकि अगर कहीं सेक्रीफाइस हो रहा है तो किसी न किसी को इस सेक्रीफाइस का फ़ायदा मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा। तो इसका मतलब एट द सेम टाइम अगर सेक्रीफाइस हो रहा है तो गेन भी ज़रूर होगा। तो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अगर चेंजेस होता है तो वहाँ पर कुछ पार्टनर को सेक्रीफाइस और कुछ पार्टनर को गेन होता है। जबकि एडमिशन के केस में ओल्ड पार्टनर्स को सेक्रीफाइस होता है और Retirement या डेथ के केस में बचे हुए पार्टनर्स को गेन होता है, तो वहाँ पर Gaining Ratio निकाला जाता है। इसकी मीनिंग अगर देखेंगे हम तो मीनिंग जैसा कि Sacrificing Ratio नाम है कि इसमें सेक्रीफाइस करना पड़ता है, तो सेक्रीफाइस क्या करना पड़ता है? प्रॉफिट का हिस्सा सेक्रीफाइस करना पड़ता है। तो sacrificing ratio is a ratio in which old partners agree to sacrifice their share of profit in favour of a new partner. तो अगर कोई एडमिशन हो रहा हो तो एडमिशन के केस में किसी नए पार्टनर के लिए पुराने पार्टनर्स को अपने प्रॉफिट का हिस्सा कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ता है। ये बिल्कुल नेचुरल बात है। मान लीजिए अगर किसी प्रॉफिट को दो लोग डिवाइड करते हैं, शेयर करते हैं और इक्वल करते हैं तो वो 50-50 परसेंट हो जाएगा। लेकिन अगर उसी प्रॉफिट को अब अगली बार से तीन लोग आ जाते हैं, तीसरा उसमें आ जाता है और तीन लोग शेयर करते हैं, तो अब 50-50 परसेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि अब एक प्रॉफिट को बांटने वाले तीन लोग हो गए। अब अगर आप इक्वल भी बांटेंगे तो भी उसमें पहले वाले को जो 50 परसेंट मिल रहा था अब 50 परसेंट से कुछ कम मिलेगा, अब उसको मिलेगा 33.3 परसेंट यानी वन थर्ड मिलेगा। तो इसका मतलब कि जो पहले 50 परसेंट पा रहा था अब उसका शेयर सिर्फ 33.3 परसेंट रह गया, यानी वन थर्ड रह गया। तो उसने 50 परसेंट से 33.3 परसेंट में आने में जो सेक्रीफाइस किया वही उसका सेक्रीफाइस शेयर है। Gaining Ratio इसी का अपोजिट होता है। मान लीजिए किसी प्रॉफिट को तीन लोग बांटते हैं और तीन पार्टनर हैं और उसमें से किसी एक पार्टनर की Retirement हो जाती है, चला जाता है, या किसी एक पार्टनर की डेथ हो जाती है, तो अब उसी प्रॉफिट को बांटने वाले दो लोग हो जाएंगे, रह जाएंगे। तो जहां पर तीन लोग बांटते थे और उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अगर इक्वल था, वो था 33.3 परसेंट यानी one third one third one third, तो अब दो ही लोग बचे। तो अब दो लोग जब उसको बांटेंगे तो उनका हाफ और हाफ हो जाएगा, यानी 50-50 परसेंट हो जाएगा। तो जो पहले 33.3 परसेंट पा रहे थे अब वो 50 परसेंट पाने लगेंगे बचे हुए पार्टनर। तो यहाँ पर हो जाएगा गेन। तो ये बात तय हो गई कि जब सेक्रीफाइस, जब कोई पार्टनर का एडमिशन होगा तो ओल्ड पार्टनर्स को अपने शेयर में से कुछ हिस्सा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और वहाँ पर Sacrificing Ratio निकाला जाएगा। और गेन, और अगर किसी पार्टनर की Retirement हो या डेथ हो तो उसमें बचे हुए पार्टनर्स को जाने वाले पार्टनर्स का भी हिस्सा मिल जाता है। तो वो जिस रेशियो में उनको मिलता है जाने वाले पार्टनर का हिस्सा, वही रेशियो Gaining Ratio कहलाता है। ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों कैलकुलेट किया जाता है, ये क्यों देखना पड़ता है कि किसी पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया तो कितना किया और किसी ने गेन किया तो कितना किया। होता यह है कि अकाउंटिंग में, पार्टनरशिप में बहुत सारे ट्रीटमेंट होते हैं, बहुत सारी चीज़ों का रिवैल्यूएशन अकाउंट होता है और बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन अब उसके लिए इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। Sacrificing या Gaining Ratio की ज़रूरत पड़ती है ख़ासतौर से गुडविल के लिए। तो एडमिशन के केस में हम देखते हैं क्या होता है कि जब कभी नया पार्टनर आता है तो नए पार्टनर, चूँकि नए पार्टनर के आने पर आपने अभी देखा कि पुराने पार्टनर को कुछ अपना हिस्सा सेक्रीफाइस करना पड़ता है, तो ये सेक्रीफाइस क्यों करें या इस सेक्रीफाइस के बदले उन्हें कुछ मिलना चाहिए। तो सेक्रीफाइस के बदले में उनको गुडविल मिलती है नए पार्टनर के द्वारा लाई हुई। तो नया पार्टनर जो गुडविल लाता है उस गुडविल को Sacrificing पार्टनर्स अपने Sacrificing Ratio में बांट लेते हैं। तो यहाँ पर गुडविल के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए Sacrificing पार्टनर्स अपने Sacrificing Ratio को निकालते हैं।
और Gaining Ratio के केस में भी यही होता है कि अगर कोई पार्टनर की डेथ हो जाए या Retirement हो जाए तो वो चला जाएगा, तो उसके जाने पर बचे हुए पार्टनर्स को गेन हो जाएगा। तो बचे हुए पार्टनर्स जिनको गेन हो रहा है वो अपने Gaining Ratio में जाने वाले पार्टनर को गुडविल का अमाउंट देते हैं या गुडविल के अमाउंट को एडजस्ट करते हैं। तो यहाँ पर भी वही बात हो गई कि गुडविल के ही ट्रीटमेंट के लिए Gaining Ratio निकालना पड़ेगा Retirement और डेथ के केस में। चौथा और आखिरी पॉइंट है, इसका कैलकुलेशन बहुत सिंपल सा कैलकुलेशन है Sacrificing Ratio निकालने का, old ratio minus new ratio. ये इसलिए होता है, सेक्रीफाइस तभी होगा जब आप पहले कुछ ज़्यादा पा रहे थे और अब कुछ कम पा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि Sacrificing Ratio के केस में किसी भी पार्टनर का पुराना वाला हिस्सा, पुराना वाला शेयर ज़्यादा होगा जबकि नया वाला शेयर उसका कम होगा, तभी तो सेक्रीफाइस होगा। Gaining Ratio में इसके अपोजिट होता है, इसके उल्टा होता है। वहाँ Gaining Ratio के केस में नया वाला हिस्सा न्यू शेयर या न्यू रेशियो पार्टनर का ज़्यादा होता है, जबकि पहले वाला हिस्सा उसका या ओल्ड शेयर या ओल्ड रेशियो उसका कम होता है। तो न्यू रेशियो ज़्यादा होने की वजह से ही उसको गेन होता है। उम्मीद करते हैं ये डिफरेंसेस आपको समझ में आ गया होगा। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.